एक समय की बात है, एक छोटे से गांव में रमेश नाम का एक लड़का रहता था। वह बहुत ही ईमानदार और मेहनती था। उसके माता पिता गरीब थे, लेकिन उन्होंने रमेश को हमेशा सिखाया कि ईमानदारी सबसे बड़ी दौलत है। रमेश हर दिन स्कूल के बाद अपने पिता की मदद करता और खेतों में काम करता। वह अपने काम को हमेशा पूरी ईमानदारी और मेहनत से करता था। गांव के लोग भी उसे उसकी ईमानदारी और कड़ी मेहनत के लिए बहुत पसंद करते थे। एक दिन गांव के मुखिया ने घोषणा की वह गांव में एक बड़ा मेला आयोजित करेंगे। मुखिया ने कहा,
इस मेले में एक विशेष प्रतियोगिता होगी। जो भी व्यक्ति सबसे अच्छा फल लेकर आएगा, उसे पुरस्कार मिलेगा।
रमेश ने सोचा कि यह मौका है अपने परिवार की मदद करने का। वह जंगल की ओर गया, जहां कई पेड़ और पौधे थे। उसने ईमानदारी से हर पेड़ से सिर्फ एक एक फल लिया ताकि किसी भी पेड़ को नुकसान न हो। उसने सोचा,
अगर मैं सभी फलों को एक पेड़ से लूंगा तो वह कमजोर हो जाएगा। मुझे सबके साथ समान व्यवहार करना चाहिए।
जब मेला शुरू हुआ, गांव के अन्य लोग अपने अपने फलों के टोकरे लेकर आए। कुछ लोगों ने बहुत सारे फल तोड़े थे, कुछ ने बड़े और सुंदर दिखने वाले फलों का चुनाव किया था, लेकिन रमेश का टोकरा सबसे साधारण दिख रहा था। मेले के निर्णायक ने सबके फलों की जांच की और रमेश के टोकरे को देखकर मुस्कुराया।
रमेश, तुमने इतने कम और छोटे फल क्यों लाए हैं?
रमेश ने कहा,
मैंने हर पेड़ से सिर्फ एक एक फल लिया है ताकि किसी भी पेड़ को नुकसान ना हो। मैं चाहता था कि सभी पेड़ मजबूत और स्वस्थ रहें।
मुखिया और निर्णायक बहुत प्रभावित हुए।
रमेश, तुमने सिर्फ फलों को ही नहीं, बल्कि प्रकृति और ईमानदारी का भी सम्मान किया है। तुम्हारी सोच और व्यवहार ही तुम्हारी सबसे बड़ी ताकत है।
रमेश को पुरस्कार मिला और उसके परिवार की स्थिति भी सुधर गई। गांव के लोग उसकी ईमानदारी और समझदारी की सराहना करने लगे।